Hello friends, welcome back to my channel. मेरा नाम है Aniruddh pyda, मैं एक live sound engineer as well as studio engineer दोनों हूँ। तो आज हम लोग L-Acoustics का Sound vision के बारे में पढ़ेंगे। ये एक प्रोडक्शन software है जो L-Acoustics ने दिया है। तो ये अभी जो अभी ये जो लेटेस्ट अपग्रेडेड वर्जन पे है जो है 3.5.1, तो आप L-Acoustics के साइट पे जाके आप ये डाउनलोड कर सकते हैं। सो, आज हम लोग बेसिकली एक Overview देंगे ये software के बारे में एंड मैं बताऊंगा कि इसमें सारे क्या-क्या पैरामीटर्स है और कैसे हम एक Sound vision फाइल बना सकते हैं और कैसे हम अपना uh, जो भी सेटअप है, स्पीकर सेटअप है, वो हम कैसे करेंगे। सो बेसिकली आज मैं आपको ये सारे जितने भी ऊपर जो पैरामीटर्स है इसके बारे में पहले सबसे पहले बताऊंगा। तो फर्स्ट हम लोग पढ़ेंगे ये न्यू प्रोजेक्ट के बारे में। अब ये न्यू प्रोजेक्ट क्या करता है दोस्तों, सपोज़ मान लीजिए कि आपका ऑलरेडी पुराना प्रोजेक्ट डाउनलोडेड है, जैसे कि अभी मैं यहाँ से एक डाउनलोड वाला प्रोजेक्ट ले लेता हूँ, ठीक है। तो आपको उसका आइडिया आ जाएगा कि कैसा हो रहा है। सब अभी मान लीजिए कि मैंने ये मैंने एक, एक मैंने वेन्यू बनाया है और मैं यहाँ पे speaker speaker designing, sound system designing कर रहा हूँ। बट अब मान लीजिए कि अभी आपको न्यू फाइल खोल, मतलब न्यू वर्क स्पेस खोलना है जहाँ पे आप वेन्यू डिज़ाइनिंग कर सकते हो। तो मैं इसको इंस्टेड ऑफ बंद बंद करे बंद करने के जगह पे मैं यहाँ पे एक न्यू करके न्यू प्रोजेक्ट करूँगा तो ये आपको न्यू प्रोजेक्ट आ जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट जो है वो है ओपन रिसेंट प्रोजेक्ट्स। इसका ये मतलब है कि ऑलरेडी अगर आपने कोई प्रोजेक्ट सेव कर लिया है, ठीक है, और अगर आपको उसको ओपन करना है तो आप यहाँ पे जाके ओपन कर सकते हो। तो अभी सपोज़ मान लीजिए कि मैंने ये ऑलरेडी मेरे सारे सेव प्रोजेक्ट्स है, तो मैंने अगर मैंने सपोज़ ये ये कोई भी प्रोजेक्ट खोल दिया है तो अब ये सारी चीज़ें आ जाएगी। अब ये इसलिए आई नहीं है क्योंकि मैंने यहाँ से सब कुछ हाइड करके रखा है। तो एक मिनट, हाँ, तो अब ये सारी चीज़ें आ चुकी है, ठीक है। ये मैंने एक पहले से ऑलरेडी एक फ़ाइल बना चुका हूँ मैं, बट अभी अभी अगर आपको सपोज़ इसको सेव करना है तो अभी तो ये ऑलरेडी फाइल सेव्ड है, तो अब मैं जब इसको करूँगा तो ये सेव एज प्रोजेक्ट में जाएगा, ठीक है। तो अभी मैं इसको अगर मेरे को सेव एज करना है, क्योंकि ऑलरेडी ये सेव्ड प्रोजेक्ट है, तो अब मैं उसको सेव तो नहीं कर सकता, तो मैं इसको सेव एज करके एक कोई भी नाम दे दूंगा और वो जैसे ही मैं इसको टाइप कर दूंगा, जो नया नाम दे दूंगा, और जब मैं यहाँ पे फिर से ओपन प्रोजेक्ट में जाऊंगा तो ऑलरेडी जो मैंने सेव प्रोजेक्ट है वो उधर आ जाएगा। अब मान लीजिए कि मैं ऑलरेडी एक नया वेन्यू डिज़ाइनिंग कर रहा हूँ, तो मैं आपको बताऊँगा कि कैसे करते हैं। सपोज़ ये एक मेरा आ, एक कोई भी वेन्यू में डायमेंशन ले ले रहा हूँ। डोंट वरी, मैं आपको एक अलग सा वीडियो इसके बारे में बताऊंगा कि जिसमें हम वेन्यू डिज़ाइनिंग कैसे करते हैं, ठीक है। तो ये मैंने एक ले लिया। अब अगर इसको मेरे को सेव करना है तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे सेव करूँगा, तो अभी मेरे को सेव का ऑप्शन बताएगा। इसके पहले वो सेव एज का ऑप्शन था, पर अब मैं एक नया फाइल बना रहा हूँ तो ऑब्वियसली वो सेव ऑप्शन में जाएगा और उसके बाद मैं इधर जो भी टाइप कर दूंगा वो टाइप करके मैं इसको सेव कर दूंगा तो वो प्रोजेक्ट सेव हो जाएगा और उसको फिर हम यहाँ रिसेंट प्रोजेक्ट्स में देख सकते जो, ठीक है।
फिर उसके बाद आता है ये हाइड थ्री डी सीन। तो बेसिकली ये जो ये जो वर्क स्पेस जो अभी आपको दिख रहा था उसको अगर हमें निकालना है तो हम ये थ्री डी स्पेस को ये ये वाला जो ये वाला जो बटन है थ्री डी स्पेस को उसको आ, उसको दबाएंगे तो वो वर्क स्पेस जहाँ पे मैं वेन्यू डिज़ाइनिंग जहाँ पे आपको वेन्यू का पूरा डायग्राम दिख रहा था वो हट जाएगा। तो अब मैं फिर से उसको वेन्यू वाले पे लेके आ जाता हूँ, ठीक है। तो ये आपको आ, ये जो बटन है ये बेसिकली अगर आपको ये वर्क स्पेस को हाइड करना है तो आप वैसे हाइड कर सकते हो। जो इसका नेक्स्ट है डिस्प्ले मैकेनिक्स व्यू। अब दोस्तों ये क्या करता है, जैसे कि मान लीजिए कि आपने कोई यहाँ पे न्यू सोर्स मतलब जैसे कि आ, मैंने के टू सिलेक्ट किया है, ठीक है। अब मेरे को इसके डायमेंशन देखना है, डायमेंशन देखना है, इसका हाइट देखना है कि टोटल पूरा एरे का लेंथ कितना है, कितना वेट है, कितना वेट उठा पा रहा है, ठीक है। अभी तो यहाँ पे मैंने कुछ डिज़ाइनिंग किया नहीं है एंड uh, तो पता नहीं चलेगा। बट फिर जैसे कि अगर सपोज़ मान लीजिए कि मेरे को सपोज़ इसका पूरा वेट देखने का है और ये देखने का है कि ये कितना कितना एक के टू मतलब एक पर्टिकुलर के टू बार में कितने के टूज़ लगेंगे, ठीक है। तो अगर हमें वो देखना है तो बेसिकली अगर आप देख लीजिए यहाँ पे, अगर आप मैं इसको प्रेस करके ये मैं दबाऊंगा तो यहाँ पे मेरे को ये ऐसा पूरा एक ऐसा इसके बारे में पूरा ओवरऑल एक मेरे को ब्रीफिंग देगा कि इसका वेट कितना है, विड्थ कितना है, डेप्थ कितना है, हाइट कितना है, ये कितने केटूज़ उठा सकता है एक बार, एक फ्लाइंग बार कितना उठा सकता है। तो अगर सपोज़ मान लीजिए कि मैं इसको ओवरलोड कर देता हूँ आपके लिए just for the sake of fun, ठीक है। तो अब मैं इसको ओवरलोड कर दिया तो ये अभी इसलिए नहीं दिखाएगा बिकॉज मेरा कुछ वेन्यू वेन्यू में मेरा जो एस पी एल मैपिंग है, मतलब मेरा ऑडियंस फ्लोर है वो है नहीं, तो मेरे को उसको पहले ऑडियंस फ्लोर देना पड़ेगा, ठीक है। जैसे मैं इसको ऑडियंस फ्लोर दूंगा और जैसे कि जैसे मैं इसको आ, अभी ये इसलिए नहीं आ रहा बिकॉज ये ऑडियंस फ्लोर है नहीं, हाँ अभी आ गया, ठीक है। तो अब अगर मैं सपोज़ यहाँ इसको इनिशियलाइज और ऑप्टिमाइज़ करता हूँ तभी देखो ओवरलोड अभी यहाँ दिखा रहा है, ये बता रहा है कि मैकेनिकल ओवरलोडिंग है, मतलब बेसिकली कि ये ग्रेविटी जो इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी वो इधर पड़ रहा है, जिसके कारण ये पूरा जो एरे है ये बेंड हो जा रहा है। तो बेसिकली इसीलिए तो ये हमें यहाँ से ये भी पता बता सकते हैं। अगर सपोज़ मान लीजिए कि अगर आपने आपको आपने मैनुअल नहीं पढ़ा होगा कि ये कितना एक के टू बार और कितना के टू उठा सकता है, तो अगर तो फिर आप यहाँ से उसको पता कर सकते हो। जैसे कि अगर सपोज़ यहाँ पे मैंने ट्वेल्व कर दिया तो अब ये नॉर्मल हो जाएगा। अब मैं इसको अगर फिर से इनिशियलाइज और ऑप्टिमाइज़ कर दूंगा, ठीक है, तो अब ये नॉर्मल दिखाएगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं है इसको। मैं आपको वेन्यू डिज़ाइनिंग के बारे में बताऊंगा, तो फिलहाल मैं आपको सिर्फ ये पैरामीटर्स के बारे में बता रहा हूँ, अलग से एक वीडियो निकालूंगा जिसमें मैं आपको इसके बारे में सारी चीज़ें बताऊंगा, ठीक है। सो, अब मैं फिर से इसको वर्क स्पेस को एक नया आ, नहीं मैं इसको रहने देता हूँ क्योंकि फ़िलहाल इसके बारे बाद हम लोग आगे बहुत सारी चीज़ें देखेंगे। नेक्स्ट आता है hide three D room data. तो जो थ्री डी रूम डेटा है ना, तो अब बेसिकली आपका जो डेटा है जहाँ पे आप सारा वेन्यू डिज़ाइनिंग का करते हो वो आप वो हट जाएगा। अगर आपको सपोज़ और आपका विंडो अगर थोड़ा जो वर्क स्पेस है उसको थोड़ा एनलार्ज करना है, बेसिकली ये सारे चीज़ों को हाइड करके ऐसा करना है, तो आप ये पूरा ऐसा कर सकते हो। बेसिकली आपको अगर कोई भी चीज़ें हाइड करनी है और आपको वर्क स्पेस वर्क स्पेस वाला विंडो जहाँ पे आपका वेन्यू डिज़ाइनिंग है उसको अगर आपको एनलार्ज करके वहाँ पे सारे वहाँ पे वर्क करना है तो आप ये सारी विंडोज़ को हाइड कर सकते हैं। जैसे कि कोई भी जो भी software होता है, कोई भी हम software लेते हैं उसमें विंडो को मिनिमाइज़ और मैक्सिमाइज़ का ऑप्शन आता है, ये वो वैसा ही ऑप्शन है, ठीक है। अब मैं इसको फिर से रेगुलर कर लेता हूँ, ठीक है। आ, अब मान ली, और उसके बाद फिर ये जो नेक्स्ट जो है लाउड स्पीकर डेटा को अगर आपको हाइड करना है तो ये जो ये जो पोर्शन है, ये वाला जो लाउड स्पीकर डेटा है उसको अगर आपको हाइड करना है तो आप उसको भी हाइड कर सकते हो, तो वो चीज़ें फिर से वैसी हो जाएगी। अगर आपको कोई भी डिस्प्ले नहीं, अगर आपको थ्री डी डिस्प्ले भी निकाल देना है तो ये सब कुछ निकल जाएगा, तो आपको एक वर्क स्पेस मिल जाएगा बड़ा सा जिसमें आप वेन्यू डिज़ाइनिंग कर सकते हो। तो अब मैं फिर से सारी चीज़ें वापस लेके आ जाता हूँ। फिर उसके बाद आता है display source cut view, display S P L target और डिस्प्ले फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स। सो मान लीजिए कि आपने अभी वेन्यू डिज़ाइनिंग कर लिया है, तो उसके बाद आपको तीन पैरामीटर्स दोस्तों साउंड डिज़ाइनिंग में, साउंड सिस्टम डिज़ाइनिंग में तीन पैरामीटर्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एक तो होता है कि कवरेज, एक होता है आपका एस पी एल और एक होता है आपका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स विंडो, ठीक है। तो अभी जैसे कि मैंने ये सोर्स, ये, ये जो है ये बेसिकली आपको कवरेज दिखा रहा है कि जैसे कि ये मेरा ऑडियंस फ्लोर है, ये बेसिकली मेरा डिस्टेंस है कि इतना मेरा वेन्यू है, और ये सारे कैबिनेट के प्रिडिक्शंस है। जैसे कि ये ट्वेल्थ कैबिनेट है, ऑब्वियसली जो नीचे होगा वो आपका जो ऊपर से लेके नीचे एरे होता है, तो नीचे वाला आपका ट्वेल्थ एरे होगा अगर मैंने बारह के टू लिया है, और जो फर्स्ट वाला होगा वो टॉप में होगा। तो टॉप वाला जो थ्रो कर रहा है वो अभी इसमें मैंने डिज़ाइनिंग किया नहीं है, अगर मैं डिज़ाइनिंग करूँगा तो उसमें पता चलेगा। जैसे कि मैं आपको अभी आपको वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। अभी तो फ़िलहाल ये, ये मेरे को जो इसका साइट एंगल है वो चेंज करना पड़ेगा। साइट एंगल चेंज करके मैं इसको अगर ऑप्टिमाइज़ करता हूँ तो अब देखिए अभी आपको यहाँ पे दिख जाएगा, ये आपका twelfth K two twelfth twelfth top है जो नीचे से नीचे वाला है, और जो फर्स्ट टॉप है ये वाला उसका यहाँ पे आपको दिखा रहा है जो है नंबर वन, ठीक है। तो मैंने अभी साइट एंगल प्रॉपर सेट कर दिया है तो उस हिसाब से वो आ जाएगा। दूसरा विंडो है, मैं इसके बारे में आगे आपको कैसे वेन्यू डिज़ाइनिंग करते हैं वो बताऊंगा। सेकेंड है S P L target window, ठीक है। सो बेसिकली ये तीन विंडो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब ये तीन विंडो जो है वो आपको ये बताता है कि आपका, एक मिनट, ओके, सो बेसिकली ये जो तीन विंडो है, ये तीन विंडो आपके पैरामीटर्स डिसाइड करता है कि आपका सिस्टम कैसा ट्यून हुआ है, ये ट्यूनिंग कैसा हुआ है आपके सिस्टम का। मतलब आपका एस पी एल कवरेज, जो आपका एस पी एल कवरेज है वो आपको इधर दिखाएगा कि आपका जो पूरा लेंथ ऑफ द वेन्यू है, जैसे कि अगर 60 मीटर्स का वेन्यू है तो इस 60 मीटर्स के वेन्यू में टॉप्स सारे 12 अगर 12 के टू लगाए हुए हैं तो वो कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। तो उसका डी मिन और डी मैक्स, मतलब डी मिन मतलब जो जहाँ से ऑडियंस चालू होता है और डी मैक्स जहाँ पे ऑडियंस ख़त्म होता है। और ये जो, जो डी, डी, डी रेफरेंस है, सो बेसिकली डी रेफरेंस ये डिसाइड करता है कि आपको L-Acoustics ऐसा बोलता है कि डी मिन से लेके डी मैक्स के बीच में जो पूरा रहता है उसमें सिक्स डी बी से ज़्यादा एस पी एल लॉस नहीं होना चाहिए, और जो डी मिन से लेके डी रेफरेंस तक है थ्री डी बी लॉस होना चाहिए, और डी रेफरेंस से डी मैक्स तक थ्री डी बी लॉस होना चाहिए, तो overall six D B loss होना चाहिए। तो आपका जो एल जो, जो भी आप केटू लगा रहे हो, काला लगा हो, कीवा लगा रहे हो, वो जो भी है, कोई भी सिस्टम लगा रहे हो, वो सबसे फुल पोटेंशियल पे एफिशिएंटली वर्क करेगा। एंड ये जो है ये अगेन ये कवरेज है, ये कवरेज ये डिसाइड करता है कि डी मिन और डी मैक्स मतलब ऑडियंस कहाँ से चालू और ऑडियंस कहाँ से ख़त्म हो रहा है। ये आपका लेंथ ऑफ द वेन्यू है और जितने भी कैबिनेट्स है वो आपके डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो आपका उस हिसाब से हर कैबिनेट हर एक जोन पे डिवाइडेड है, ठीक है। और ये एस पी एल है, एस पी एल मतलब आपका जो भी लाउडनेस कह सकते हो टाइम पे, जो वो डी बी में, आ, उसको उसका जो यूनिट है वो डी बी रहता है, तो वो डी बी में आप डिसाइड कर सकते हो कि इसमें ये पता चल सकता है कि ये पर्टिकुलर डिस्टेंस में ये पर्टिकुलर टॉप कित, ये पर्टिकुलर टॉप से कितना जो डिस्टेंस है वहाँ पे कितना डी बी जनरेट हो रहा है वो पर्टिकुलर एरिया के लिए। तो जैसे कि मान लीजिए कि अगर ये मेरा जो सबसे पहला टॉप है तो ये अ, अभी thirty nine point four five metres पे सौ डी बी जनरेट कर रहा है। तो ऐसे आपके सारे ये जो भी जितने भी सारे टॉप्स है ये सारे बारह, बारह के टू है, बारह के टू पूरे वेन्यू में डिवाइडेड है। ये आपका पूरा वेन्यू का लेंथ है। तो यहाँ पे भी आपको S P L versus length का डिस्टेंस दिया है, यहाँ पे भी आपको हाइट वर्सेस लेंथ का डिस्टेंस दिया है, और ये आपका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है कि आपको ओवरऑल ग्राफ फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स कैसा है ओवरऑल सिस्टम का, ठीक है। तो ये तीन विंडो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अब मैं आता हूँ नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, जो यहाँ पे इन्होंने दिया है डिस्प्ले कैमरा टूल बॉक्स। अब बेसिकली दोस्तों ये क्या करता है कि अगर आपने सपोज़ एक पोजीशन पे आपने एक कैमरा दे दिया, सपोज़ मान लीजिए कि यहाँ पे आपने एक कैमरा दे दिया है कि फ्रंट व्यू, और फिर उसके बाद आपने यहाँ से एक दूसरा दे दिया है कैमरा व्यू, साइड व्यू।